Hello everyone, I welcome you all to this incredible platform of Learn with Mizu. कैसे हैं आप सब? आप सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और अच्छे से अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे। देखिए, आज के इस वीडियो सेशन में हम बात करेंगे top fifty M C Qs on hardware and software के बारे में। इससे पहले हमने कल के लेक्चर में टर्मिनोलॉजी पे एमसीक्यूज़ किए थे, ठीक है, और आज के इस वीडियो सेशन में हम बात करेंगे हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर के बारे में। देखिए, कंप्यूटर को हमने पहले भी कंप्लीट किया हुआ है, प्लेलिस्ट में वीडियोस पड़े होंगे। आपने क्या करना है, टॉपिक का नेम लिख के साथ में लिखना है बाय Learn with Mizu, तो आपको वो टॉपिक मिल जाएगा और आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। पहले भी मैंने ये टॉपिक पढ़ाया हुआ है हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर का, तो वो वीडियो भी आप देख लेना और ये वीडियो भी देखोगे तो इससे बाहर कुछ भी आपको एग्जाम में नहीं आएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने पास एक नोटबुक और एक पेन रख लेना, जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो नोट करते रहना। ये क्लासेस आपके jkp Constable exam के लिए और Jammu and Kashmir high court junior assistant exam के लिए, अदर जेके एसएससीबी एग्जाम के लिए और जितने भी हमारे पास एसएससी सीजीएल के एग्जाम्स होते हैं सबके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है। चलिए शुरू करते हैं। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर क्या होता है, ठीक है, ये भी मैं आपको बताता हूँ पहले, फिर आपको अच्छे से समझ आ जाएगी कि हमने पढ़ना क्या है। बाकी अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, डेली आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और वीडियो को लाइक कर दिया करो। देखिए, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर की बात करें ना मेरे प्यारे दोस्तों, आपको पता होना चाहिए हार्डवेयर क्या होता है। Hardware refers to the physical component of a computer system, कि जो फिजिकल कंपोनेंट होते हैं ना किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में, वो हमारे पास हार्डवेयर कहलाते हैं। जैसे कि हम मान के चलते हैं मॉनिटर, मॉनिटर जो होता है ये हमारे पास डिस्प्ले करता है आउटपुट को, ये भी एक हार्डवेयर में आता है, ठीक है। उसके बाद कीबोर्ड एंड माउस, ये इनपुट डिवाइसेज हैं, लेकिन ये भी हमारे पास हार्डवेयर का ही कंपोनेंट है। तो इसी तरह से मदरबोर्ड भी हमारे पास होता है कंप्यूटर पे, तो ये भी हार्डवेयर का ही कंपोनेंट है। तो अब आपको ये समझ आ जाना चाहिए कि हार्डवेयर ऐसा पार्ट होता है, ऐसा फिजिकल जो हमारे पास कंपोनेंट एक कंप्यूटर सिस्टम का जो हम टच कर सकते हैं या फिर हम देख सकते हैं, ये बात याद रखनी है, वो हमारे पास हार्डवेयर में ही आएगा। और सॉफ्टवेयर में क्या होते हैं, software refers to the programs and operating system होते हैं ये जो रन करते हैं हार्डवेयर पे, ठीक है, और ये कंट्रोल करते हैं और इंस्ट्रक्टिंग करते हैं। इंस्ट्रक्टिंग कोई भी मतलब टास्क को परफॉर्म करना हो तो ये सॉफ्टवेयर उसमें रोल प्ले करते हैं। अब सॉफ्टवेयर की एग्जांपल्स की बात करें तो ऑपरेटिंग सिस्टम इसकी एग्जांपल है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है ना। जैसे विंडोज़ की बात करें, लिनक्स की बात करें तो ये सॉफ्टवेयर में आता है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स होते हैं जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो गया, ठीक है ना। तो अब आपको ये समझ आ चुका होगा। टेंजिबल पार्ट जो होगा वो हमारे पास क्या कहलाता है, वो हमारे पास हार्डवेयर कहलाता है, जिसे आप टच कर सकते हैं। और इनटेंजिबल पार्ट जिसे आप टच नहीं कर सकते वो क्या कहलाता है, सॉफ्टवेयर कहलाता है। ऐसे पार्ट जो हम टच कर सकते हैं वो हार्डवेयर कहलाते हैं, जो हम टच नहीं कर सकते वो सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। अब आपको समझ आ चुका होगा। और आज का पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे यही है, Which is the part of a computer that one can touch and feel? Hardware, software, programs, output. आपको बताना है कौन सा ऐसा पार्ट है कंप्यूटर का जो हम टच कर सकते हैं और फील कर सकते हैं। जल्दी से हम क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर है हार्डवेयर। आप कोशिश करना कि पहले वीडियो को पॉज करना और खुद आंसर देने की कोशिश करना कि आप फिफ्टी में से कितने एमसीक्यूज ठीक कर पा रहे हैं। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पे, a device for changing the connection on a connector to a different configuration is called. कि एक ऐसी डिवाइस जो क्या करती है, ए डिवाइस फॉर चेंजिंग करने के लिए कनेक्शन को एक कनेक्टर पे टू ए डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन, वो क्या कहलाती है? कन्वर्टर कहलाती है, कंपोनेंट कहलाती है, अटैचमेंट कहलाती है, अडेप्टर कहलाती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है अडेप्टर। ओके, कल भी मैंने आपको पढ़ाया था, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का ऑप्शन नंबर डी हमारे पास करेक्ट आंसर रहने वाला है। चलिए question number three, dash is the process of dividing the disk into tracks and sectors. ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है ये पूछा गया है कि ऐसा प्रोसेस जो डिवाइड करता है डिस्क को ट्रैक्स में और सेक्टर्स में, वो क्या कहलाता है? Tracking, formatting, crashing, allotting. तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है फॉर्मेटिंग। क्या कहलाता है? Formatting is the process of dividing the disk into tracks and sectors. ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पहले भी एग्जाम में आ चुका है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है tangible physical computer equipment that can be seen and touched is called dash. यहाँ पे पूछा गया है कि जो टेंजिबल फिजिकल कंप्यूटर इक्विपमेंट होते हैं, जो हम देख सकते हैं, जो हम टच कर सकते हैं, वो क्या कहलाते हैं? Hardware, software, storage, input, output. तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है हार्डवेयर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? हार्डवेयर कहलाते हैं। अभी मैंने आपको समझा दिया था। फिर क्वेश्चन पूछा गया है which of the following is usually connected to a computer with the help of a cable. कि इनमें से कौन से जो है कनेक्ट किए जाते हैं कंप्यूटर के साथ, कौन सा ऐसा पार्ट है जो कनेक्ट किया जाता है कंप्यूटर के साथ केबल की मदद से? Icon, virus, database, peripheral devices. तो इस क्वेश्चन का आंसर है पेरिफेरल डिवाइसेस। याद रखना peripheral devices is usually connected to a computer with the help of a cable. Okay, चलिए question number six, the main system board of a computer is called the. ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है मेन सिस्टम बोर्ड जो होता है कंप्यूटर का वो क्या कहलाता है? इंटीग्रेटेड सर्किट कहलाता है, मदरबोर्ड कहलाता है, प्रोसेसर कहलाता है, माइक्रोचिप कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास मदरबोर्ड। ओके, ये क्या कहलाता है? Motherboard. The main system board of a computer is called motherboard. चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे पूछा गया है a complete electronic circuit with transistors and other electronic components on a small silicon chip is called a workstation, C P U, magnetic disk, integrated circuit. ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास यहाँ पे इंटीग्रेटेड सर्किट। ये क्या कहलाता है? इंटीग्रेटेड सर्किट कहलाता है। ठीक है, A complete electronic circuit with transistors and other electronic component on a small chip, silicon chip, is called integrated circuit। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पूछा गया है, U S B communication device that supports data encryption for secure wireless communication for notebook users is called dash। देखिए यहाँ पे आपको याद रखना है ये ऑप्शन नंबर ए है U S B wireless network, B option है अडेप्टर और सी ऑप्शन है वायरलेस स्विच और डी ऑप्शन है वायरलेस हब। अब आपको आंसर बताना है इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास U S B wireless network adapter. याद रखना U S B wireless network adapter जो है ये एक यूएसबी कम्युनिकेशन डिवाइस है जो सपोर्ट्स करती है डेटा इंक्रिप्शन को फॉर सिक्योर करने के लिए वायरलेस कम्युनिकेशन को फॉर नोटबुक यूजर्स के लिए। ठीक है, चलिए next question number nine, the disk, जो हमारे पास डिस्क होती है ये स्टोर्स करती है इंफॉर्मेशन को किस में, ये सारे के सारे क्वेश्चन ना पूछे गए हैं पहले भी। तो tables, rows and columns, blocks, tracks and sectors. तो इस क्वेश्चन का आंसर है ट्रैक्स एंड सेक्टर्स। याद रखना disk stores information in tracks and sectors. ये कहां पे इंफॉर्मेशन को स्टोर करती है, ट्रैक्स और सेक्टर्स में। क्वेश्चन नंबर टेन पूछा गया है मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे which what resides on the motherboard. क्या पूछा गया, what resides on the motherboard and connects the C P U to other component on the motherboard, input unit, system bus, A L U, primary memory. तो इस क्वेश्चन का आंसर है सिस्टम बस जो है ये रिजाइड्स होती है on the motherboard and connect करती है सीपीयू को अदर कंपोनेंट्स पे ऑन the motherboard. तो ये आप याद रख लेना, इंपॉर्टेंट होगा। System bus resides on motherboard and connects the C P U to other components on the motherboard. चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन पूछा गया, which part of the computer helps to store information. कौन सा ऐसा पार्ट है कंप्यूटर का जो मदद करता है, हेल्प्स करता है स्टोर करने में इंफॉर्मेशन को, disk drive, keyboard, monitor, printer. तो इस क्वेश्चन का आंसर है डिस्क ड्राइव। याद रखना डिस्क ड्राइव जो होता है पार्ट कंप्यूटर का, ये मदद करता है स्टोर करने में इंफॉर्मेशन को। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पूछा गया, which of the following is not a hardware of a computer. इनमें से कौन सा हार्डवेयर नहीं है एक कंप्यूटर का। मैंने शुरू में ही आपको बता दिया था इनका डिफरेंस। आप इस क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं, बताएं क्या होगा, monitor, keyboard, Windows, central processing unit. तो इस क्वेश्चन का आंसर है विंडोज। याद रखना विंडोज जो है ना ये हमारे पास हार्डवेयर नहीं माना जाता है कंप्यूटर का, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पूछा गया है आपसे, the clock rate of a processor is measured in, कि जो क्लॉक रेट होता है एक प्रोसेसर का वो किस में मेजर्ड किया जाता है, माइक्रो हर्ट्ज में, मेगा हर्ट्ज और गीगाबाइट्स में, मेगा हर्ट्ज और गीगा हर्ट्ज में, या फिर ऑप्शन ए पूछा गया था मिली सेकेंड्स में। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, the clock rate of a processor is measured in, इस क्वेश्चन का आंसर है मेगा हर्ट्ज और गीगा हर्ट्ज में ये हमारे पास क्या किया जाता है, मेजर्ड किया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पूछा गया है डैश पोर्ट्स, क्या पूछा गया, dash ports connect special type of music instruments to sound cards, bus, C P U, U S B, M I D I. तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है M I D I port जो होते हैं ये जोड़ते हैं special type of music instrument को साउंड कार्ड के साथ। अब आपको ये भी पता होना चाहिए मेरे प्यारे दोस्तों कि जो हमारे पास एम I D I है इसकी फुल एब्रीविएशन क्या होती है, तो इसकी फुल एब्रीविएशन होती है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफेस। क्या होती है, Musical instrument. याद रखना म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफेस इसकी फुल एब्रीविएशन है। चलिए question number fifteen, any hardware component, कोई भी ऐसा हार्डवेयर कंपोनेंट जो अलो करे आपको क्या इंटर करने के लिए डेटा को और इंस्ट्रक्शंस को कंप्यूटर के अंदर, वो क्या कहलाता है? प्रिंटर कहलाता है, स्टोरेज डिवाइसेस कहलाता है, आउटपुट डिवाइसेस कहलाता है, इनपुट डिवाइसेस कहलाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों इनपुट डिवाइसेस कहलाता है। क्या कहलाता है? Input devices. Okay, any hardware component that allows you to enter data or instructions into a computer is called input devices. Okay, याद रखना है, इंपॉर्टेंट होगा। देखिए आप में से कोई भी हमारे साथ जुड़ना चाहे हमारे पेड ग्रुप में या किसी को स्टडी मटेरियल चाहिए तो आपको two thousand plus M C Qs Jammu and Kashmir G के पे टॉपिक वाइज मिल जाएंगे, जिसमें हर एक टॉपिक पे फिफ्टी से सेवेंटी एमसीक्यूज आपको मिल जाएंगे जम्मू एंड कश्मीर के रिलेटेड। ओके, उसके बाद टू थाउजेंड प्लस एमसीक्यूज आपको कंप्यूटर सेक्शन पे मिल जाएंगे, जिसमें थ्योरी भी होगी, टॉपिक वाइज एमसीक्यूज भी होंगे और जितने भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं एसएससी सीजीएल में वो भी मिल जाएंगे। Science theory plus important M C Qs आपको मिल जाएंगे, ठीक है। English notes with practice set आपको मिल जाएंगे और इंपॉर्टेंट फाइव हंड्रेड एमसीक्यूज की पीडीएफ वो मिलेगी जो जम्मू एंड कश्मीर जीके में से जेकेएसएसबी ने दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार चौबीस के बीच में पूछे हैं। ओके, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। उसके बाद full length and sectional mock test आपके करवाए जाएंगे आफ्टर टेन डेज के बाद, ठीक है। उसके बाद current affairs national and international level के आपको मिल जाएंगे और साथ में जम्मू एंड कश्मीर के करंट अफेयर्स मिल जाएंगे, इंडियन जीके मिल जाएंगे विद एमसीक्यूज के साथ। जो भी आपके न्यूली एडेड टॉपिक है वो भी आपको मिलेंगे और बाकी आपको पेड ग्रुप में मिलते रहेंगे जैसे ही लेक्चर्स हमारे अपलोड होते हैं। और ये हमारे पास आपको two year paid group subscription मिलेगा और फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ इसकी टोटल फी है। कोई भी इंटरेस्टेड एस्पायरेंट अपनी प्रिपरेशन को अच्छा करना चाहे तो वो ये हमसे ले सकता है। करना क्या है, आपको इस नंबर पे मैसेज करना है eight four nine two double eight six one double eight पे और आपको पेड ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा और आपको ये नोट्स मिल जाएंगे। ये आपके लिए स्पेशल ऑफर है, ठीक है। पेड ग्रुप की सब्सक्रिप्शन दो साल है और आपको ये बाद में भी काम आता रहेगा किसी अदर एग्जाम में भी अगर आप प्रिपरेशन करेंगे। जेकेएसएसबी के अंडर जितनी भी पोस्ट आती हैं ये सारी की सारी आपकी कवर हो जाएंगी। एसएससी सीजीएल के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपसे पूछा गया है, a directory within a directory is called dash, mini directory, junior directory, part directory, sub directory. तो इस क्वेश्चन का आंसर है sub directory. Okay, a directory within a directory is called a sub directory. फिर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, microprocessor is the brain of the computer and is also called a microchip, macrochip, macro processor, calculator. तो इस क्वेश्चन का आंसर है माइक्रोचिप। याद रखना microprocessor is the brain of the computer and is also called a, ये हमारे पास क्या कहलाता है, माइक्रोचिप कहलाता है।
फिर क्वेश्चन नंबर एटीन पूछा गया, what type of storage is a hard disk. Hard disk किस तरह की स्टोरेज है? नॉन परमानेंट है, वोलाटाइल है, टेम्पोरेरी है, नॉन वोलाटाइल है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है नॉन वोलाटाइल है। याद रखना हमारे पास जो हार्ड डिस्क है ये एक non volatile type of storage है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पूछा गया है, restarting a computer that is already on is referred to as shut down, cold booting, warm booting, logging off. तो इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास वार्म बूटिंग। मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ाया था कि restarting a computer that is already on is referred to as warm booting से ये जाना जाता है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पूछा गया, the indentations on C Ds and D V Ds are called pits, clusters, tracks, lands. तो ये किस नाम से जाना जाता है? ये हमारे पास पिट्स के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन नंबर ए है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पूछा गया, which of the following peripheral devices displays information to a user. इनमें से कौन सी ऐसी पेरिफेरल डिवाइस है जो डिस्प्ले करती है इंफॉर्मेशन को एक यूजर के लिए? Monitor, keyboard, secondary storage device, secondary storage media. तो इस क्वेश्चन का आंसर है मॉनिटर। याद रखना मॉनिटर जो है ये एक ऐसी पेरिफेरल डिवाइस है जो डिस्प्ले करती है इंफॉर्मेशन को यूजर के लिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की बात करते हैं। When installing dash the user must copy and usually decompress program files from a C D ROM or other medium to other disk, hard disk. तो ये क्या कहलाता है? Programming software, system hardware, application hardware, application software. तो इस क्वेश्चन का आंसर है application software. When installing application software the user must copy and usually decompress program files from a C D ROM or other medium to the hard disk. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की बात करते हैं। Which of the following will you require to hear music on your computer. इसमें से किसकी नीड आपको पड़ती है हेयर करने के लिए म्यूजिक को कंप्यूटर पे? इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Video card, tape recorder, mouse, sound card. तो इस क्वेश्चन का आंसर है sound card. Okay, sound card is the correct answer. Question number twenty four पूछा गया है, when a computer is switched on the booting process performs. कि जब एक कंप्यूटर को स्विच्ड ऑन किया जाता है तो बूटिंग प्रोसेस किसको परफॉर्म करता है? इंटीग्रिटी टेस्ट को, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट को, करेक्ट फंक्शनिंग टेस्ट को, या फिर रिलायबिलिटी टेस्ट को। तो इस क्वेश्चन का आंसर है power on self test. When a computer is switched on the booting process performs power on self test. Important question है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पूछा गया, मेरे प्यारे दोस्तों, What provides expansion capability for a computer system? इनमें से कौन सा ऐसा है जो प्रोवाइड करता है expansion capability for a computer system? Sockets, slots, bytes, base. तो इस क्वेश्चन का आंसर है स्लॉट्स। ओके, याद रखना स्लॉट्स जो होते हैं ये प्रोवाइड करते हैं expansion capability for a computer system. Question number twenty six पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, if new device is attach to a computer. Question क्या पूछा गया, अगर एक नई डिवाइस जो है वो अटैच की जाती है कंप्यूटर के साथ, जैसे कि प्रिंटर की बात करें, स्कैनर की बात करें, तो its dash must be installed before the device can be used. Buffer, driver, pager, server. तो इस क्वेश्चन का आंसर है ड्राइवर। याद रखना, if a new device is attached to a computer such as printer और scanner, its driver must be installed before the device can be used. Question number twenty seven पूछा गया है, what is the process of, कौन सा प्रोसेस है, what is the process of copying software programs from secondary storage media to the hard disk called? Configuration, download, storage, installation. इस क्वेश्चन का आंसर है installation is the process of copying software programs from secondary storage media to the hard disk. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पूछा गया है, the other name of motherboard is, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अदर नेम क्या है मदरबोर्ड का? सिस्टम डिवाइस है, कंप्यूटर बोर्ड है, सेंट्रल बोर्ड है, सिस्टम बोर्ड है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है system board. The other name of a motherboard is system board. Important question है। चलिए question number twenty nine, the dash directory is mandatory for every disk. इनमें से कौन सी ऐसी डायरेक्टरी है जो मैंडेटरी है एवरी डिस्क के लिए? रूट, बेस, सब, केस। इस क्वेश्चन का आंसर है root directory is mandatory for every disk. Important question है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करते हैं। Dash are words that a programming language has set aside for its own use. Control words, control structures, reserved words या फिर रिजर्व्ड कीज। तो इस क्वेश्चन का आंसर है रिजर्व्ड वर्ड्स। ओके, जो हमारे पास रिजर्व्ड वर्ड्स होते हैं, रिजर्व्ड वर्ड्स ऐसे वर्ड्स होते हैं जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या करती है, has set aside for its own use. तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number C, reserved words. Okay, चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पूछा गया है, which of the following software could assist someone who can not use their hands for computer input? Video conferencing, speech recognition, audio digitizer या फिर सिंथेसाइजर। इस क्वेश्चन का आंसर है स्पीच रिकॉग्निशन जो है ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो क्या करता है, असिस्ट करता है समवन को who can not use their hands for computer input. तो याद रखना speech recognition software could assist someone who cannot use their hands for computer input. Question number thirty two पूछा गया है, dash is the process of finding errors in software code. Important question है, ऐसा प्रोसेस जिससे आप क्या करते हैं, एरर को फाइंड करते हैं सॉफ्टवेयर कोड में, वो क्या कहलाता है? Hacking, compiling, testing, debugging. तो इस क्वेश्चन का आंसर है डीबगिंग। याद रखना is the process of finding errors in software code. ये क्वेश्चन तीन से चार बार एग्जाम में आ चुका है।
चलिए question number thirty three, a series of instructions that tells a computer what to do and how to do, it is called a dash, program, command, user response, processor. इस क्वेश्चन का आंसर है प्रोग्राम। याद रखना, a series of instructions that tells a computer what to do and how to do, it is called a program. Question number thirty four भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछा गया the software tools that enable a user to interact with a computer for specific purposes. देखिए स्पेसिफिक पर्पसेज के लिए हमारे पास यूज़ किया जाता है और ये कौन से सॉफ्टवेयर हैं, किस नाम से जाने जाते हैं, hardware, network software, shareware, applications. तो इस क्वेश्चन का आंसर है applications, software tools that enable user to interact with a computer for specific purposes. Okay, फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पूछा गया है a dash shares hardware, software and data among authorized users, network protocol, hyperlink transmitter. इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास यहाँ पे option number A, network. Okay, a network shares hardware, software and data among authorized users. तो ये आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट होगा। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पूछा गया है dash is the process of carrying out commands. तो ऑप्शन है फेचिंग, स्टोरिंग, एग्जीक्यूटिंग, डिकोडिंग। तो इस क्वेश्चन का आंसर है executing is the process of carrying out commands. क्या है? Executing is the process of carrying out commands. चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की बात करते हैं। थर्टी सेवन पूछा गया the person who writes and tests computer program is called. कि ऐसा पर्सन जो राइट्स भी करता हो और टेस्ट भी करता हो कंप्यूटर प्रोग्राम्स को, वो क्या कहलाता है? Programmer, computer scientist, software engineer, project developer. इस क्वेश्चन का आंसर है प्रोग्रामर। ओके, इंपॉर्टेंट होगा, is the person who writes and tests computer program. चलिए question number thirty eight, the dash tells the computer how to use its component, utility, network, application program, operating system. तो इस क्वेश्चन का आंसर है operating system tells the computer how to use its component. Important question है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है ए पिक्सल is, pixel क्या होता है? A computer program that draws picture, a picture stored in the secondary memory, the smallest resolvable part of a picture, a virus. तो इस क्वेश्चन का आंसर है the smallest resolvable part of a picture. तो ये हमारे पास ऑप्शन नंबर जो है सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी की बात करते हैं। यहाँ पे पूछा गया है special effects used to introduce slides in a presentation are called effects, custom animation, transition, animation. तो इस क्वेश्चन का आंसर है ट्रांजिशन। याद रखना जितने भी स्पेशल इफेक्ट्स जो यूज किए जाते हैं इंट्रोड्यूस करने के लिए स्लाइड्स को एक प्रेजेंटेशन में, वो ट्रांजिशन कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है in and an dash program is one that is ready to run and does not need to be altered in any way, interpreter, high level compiler, executable. तो इस क्वेश्चन का आंसर है An executable program is one that is ready to run and does not need to be altered in any way. Okay, important question है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पूछा गया है, what is correcting errors in a program called? Compiling, debugging, grinding, interpreting. तो इस क्वेश्चन का आंसर है debugging. Debugging is correcting error in a program. याद रखना, what is correcting error in a program called? Debugging. Question number forty three की बात करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, the error that can be find out by a compiler are. ऐसे एरर जो फाइंड आउट किए जाते हैं कंपाइलर के थ्रू वो क्या है? Logical errors, internal errors, semantic errors, syntax errors. तो इस क्वेश्चन का आंसर है सिंटैक्स एरर्स। ठीक है, सिंटैक्स एरर्स जो होते हैं ये फाइंड आउट किए जाते हैं कंपाइलर के थ्रू। ठीक है, the errors that can be find out by a compiler are syntax error. Question number forty four पूछा गया है, the process that deals with the technical and management issues of software development is called dash. Delivery process, control process, software process, testing process. तो इस क्वेश्चन का आंसर है software process. The process that deals with the technical and management issues of a software development is called software process. फिर क्वेश्चन पूछा गया है, the secret code that restricts entry to some programs is password, passport, entry code, access code. तो इस क्वेश्चन का आंसर है access code. Okay, the secret code that restricts entry to some programs is called access code. Question number forty six की बात करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, dash is a feature for scheduling and multi programming to provide an economical interactive system of two or more users. Time sharing, multitasking, time tracing, multiprocessing. तो इस क्वेश्चन का आंसर है time sharing is a feature for scheduling and multi programming to provide an economical interactive system of two or more users. Number forty seven पूछा गया है, data representation is based on the dash number system which uses two numbers to represent all data. Binary, biometric, bicentennial, byte. तो इस क्वेश्चन का आंसर है binary. Okay, question number forty seven का ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए question number forty eight, computer programs are written in a high level programming language, however the human readable version of program is called dash. Cache, instruction set या फिर सोर्स कोड या वर्ड वर्ड साइज। तो इस क्वेश्चन का आंसर है सोर्स कोड। याद रखना, कंप्यूटर प्रोग्राम्स जो रिटन होते हैं एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, और जो हमारे पास ह्यूमन रीडेबल वर्जन होता है प्रोग्राम का वो क्या कहलाता है? सोर्स कोड कहलाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन की बात करते हैं। The dash tells the computer how to use its component. ये मैंने आपको पढ़ा दिया था, operating system tells the computer how to use its component. आज का last question, what is software. इस स्पेलिंग को ठीक कर लेना, ये सॉफ्टवेयर है। ठीक है, a physical component of a computer, a set of instructions, data or programs that tell a computer how to operate and perform specific tasks. ये type of hardware used for storage, A network system that connects computer, तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number B, a set of instructions, data और programs that tells a computer how to operate and perform specific task. Option number B इसका करेक्ट आंसर है। इस वीडियो में हमने फिफ्टी एमसीक्यूज डिस्कस किए। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इसी तरह हम डेली आपके लिए सेशन लाते हैं। बाकी पीडीएफ्स के लिए मैंने आपको ये नंबर बता दिया है, इसी नंबर पर आपने मैसेज करना है। मिलते हैं एक नए लेक्चर के साथ, तब तक के लिए take care of yourself.